विदेश जाने वाले सभी भाइयों बहनों का स्वागत है। आप एक स्टूडेंट हैं, आप एक बच्चे के माता पिता हैं, अपने बच्चे को विदेश भेजना चाहते थे, एक दो बार वीज़ा नामंजूर हो चुका है, कनाडा ही जाना चाहते हैं। कुछ बातें आपके साथ करूंगा जिसमें आपको बताऊंगा आज हालात क्या हैं। एक समय होता था कनाडा का स्टडी वीज़ा अप्लाई करते थे, दो चार पाँच दस दिन में वीज़ा आ जाता था। आज प्रोसेसिंग टाइम में छः महीने से साल लग रहा है। साल में तीन बार क्लासेस होती हैं, जनवरी में, मई में और सितंबर में। आज हम लोग अगस्त के महीने में हैं और जनवरी की क्लासेस ख़त्म हो चुकी हैं, अगला इंटेक मई का है। यदि आप कनाडा जाने की सोच रहे हैं तो आपका एप्लीकेशन मई इंटेक के लिए जाएगा। कम से कम आठ महीने अभी आप इंडिया में ही हैं, अगले आठ महीने आप विदेश नहीं जा रहे। क्या होगा आठ महीने बाद, या वीज़ा मिलेगा या वीज़ा नामंजूर हो जाएगा। आज स्थिति ये बनी हुई है कि दस में से नौ लोगों के वीज़े रिफ्यूज़ हो रहे हैं। जब हम कहते हैं कि कनाडा बंद हो चुका है तो लोगों को हजम नहीं होता। यदि आप किसी को बुरी खबर सुनाएंगे वो आगे से गालियां निकालेगा आपको, कभी कोई प्रेज नहीं करेगा। आपको सचेत किया जा रहा है कि संभल जाइए, आपके पैसे और समय खराब होने से बच जाएगा। जो भी आपको आज कनाडा जाने की सलाह दे रहा है उसको पूछिए जिसकी आपकी प्रोफाइल है, इसका कोई वीज़ा लगा हुआ दिखाए आपको। हम भी बच्चों को भेजते हैं, हज़ारों बच्चों को भेज चुके हैं। आप मेरी राय जानना चाहेंगे, अगले एक साल तक रुकिए। आपको कनाडा ही जाना है, यहाँ पे किसी डिप्लोमा डिग्री में, बैचलर में दाखिला ले लीजिए। अगले साल सितंबर में ट्राई करिएगा जब हालात ठीक होंगे। अभी हालात इतने ख़राब हैं कि 90 परसेंट वाले बच्चे का भी रिफ्यूज़ल आ रहा है, आठ बैंड वाले का भी रिफ्यूज़ल आ रहा है। जब आप अप्लाई करते हैं पंद्रह से बीस हज़ार डॉलर फीस होती है, दस हज़ार डॉलर लिविंग एक्सपेंस होता है। आपको तीस हज़ार डॉलर कनाडा के बैंक में भेजने पड़ते हैं। जब आप डॉलर खरीदते हैं दो तीन रुपए का लेन देन होता है उसमें। यदि आप किसी कॉलेज को फीस भेज रहे हैं, तीन रुपए के करीब मार्जिन रहता है बाय सेल के अंदर। यदि डॉलर खरीदते हैं रेट कुछ और होता है, बेचने का रेट कुछ और होता है। अगर तीन रुपए का ये फर्क लगा लें और एक दो डेढ़ रुपए अगर डॉलर टूट गया, पाँच रुपए भी डॉलर टूटा तो डेढ़ लाख रुपए का आपका नुकसान होगा और आठ महीने रकम आपकी ब्लॉक रहेगी।
कनाडा को डिग्री में वीज़ा देना है यूनिवर्सिटी में, और डिग्री सितंबर 2023 में मिलेगी, उसके पहले नहीं मिलेगी। कुछ घसी पिटी यूनिवर्सिटियां हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटियां जो एक दिन दो दिन में बैचलर में ऑफर दे देती हैं, जिनकी रिफंड पॉलिसी इतनी गंदी है, यदि आपने ऑफर लेटर ले लिया, फीस भेज दी, कल को वीज़ा रिफ्यूज़ होता है, आपको पैसे नहीं वापस मिलेंगे। अगर आपके किसी भाई बहन ने मॉन्ट्रियल के अंदर फाइल लगाई हुई है, उससे पूछ लीजिए, क्योंकि मॉन्ट्रियल के जितने भी कॉलेजों में पैसे गए थे सबने पैसे देने से मना कर दिया। आज जी का जंजाल बना हुआ है मॉन्ट्रियल। यदि आप मॉन्ट्रियल में जाना चाहते हैं, वो एक तरह का खुदकुशी करने वाला ही हालात है। मॉन्ट्रियल सरकार ने, क्यूबिक की सरकार ने वहां के सारे कॉलेजों के वर्क परमिट कैंसिल कर दिए हैं, जिसकी वजह से कॉलेजों को बहुत बड़ा घाटा हुआ है, जिसके चलते आपकी ट्यूशन फीस वापस नहीं मिलने वाली। बहुत सारे कॉलेज बंद कर दिए गए हैं, बहुत सारे कॉलेज खुद को बंद करना चाहते हैं। आज जो भी कॉलेज में आप मॉन्ट्रियल में दाखिला ले रहे हैं, भूल जाइए कि आपको पैसा वहां से मिलेगा। कनाडा बंद हो चुका है, समझ लीजिए इस बात को, भला हो जाएगा। माँ बाप की सारी जिंदगी की कमाई लुटाने से अच्छा है यहाँ पे भारत में कोई काम कर लीजिए। एक साल रुकना पड़ेगा कनाडा जाने के लिए आपको। अभी समझिए, बहुत सारे एजेंट आपको बोलेंगे नई वीज़ा आ रहे हैं, जा रहे हैं। सुबह आपको पासपोर्ट दिखाएंगे, पासपोर्ट के बाद आपको बच्चे के वीडियो दिखाएंगे, आपका नहीं लगा। आप अगर इस ट्रैप में आ गए, दो लाख रुपए में ठुकोगे। जो पैसे चले गए ये पैसे वापस नहीं मिलने वाले। पाँच दस परसेंट वीजा अभी भी लग के आ रहे हैं, हमारे पास भी आ रहे हैं। रिजल्ट वो होता है जब किसी का चालीस पचास परसेंट वीजा लगता हो। संभल जाइए, अभी भी पैसे खराब होंगे आपके। मैं क्यों आपको मना कर रहा हूं? क्या मेरे लिए मुश्किल है आपको कनाडा भेजना? हजारों लोगों को भेजा है हमने। आपकी उम्मीद तोड़ना नहीं चाहते, आपका विश्वास तोड़ना नहीं चाहते। आपने कनाडा का ही अप्लाई करना है ना, तो सितंबर 2023 इंटेक में बैचलर डिग्री के लिए किसी पब्लिक यूनिवर्सिटी में एप्लीकेशन डालिए, तब तक हालात ठीक हो जाएंगे, आप वीजे के हकदार बन सकते हैं। उतनी देर के लिए किसी आईटीआई में दाखिला लीजिए, electrician, carpenter, plumber, computer, business, accounts, किसी भी तरह की आईटीआई के अंदर दाखिला लेके रखिए, आपका गैप नहीं बढ़ेगा।
चाहते हैं आप कनाडा अपने माँ बाप के साथ पहुँच जाएँ। भाई बहन आपके कनाडा रहते हैं, बहुत सारे बच्चे हमारे पास हर रोज पहुँचते हैं कि हमको कनाडा ही जाना है और कहीं नहीं जाना। जरा कनाडा का प्रोसेसिंग टाइम चेक करिए गूगल में जाके। यदि आप अपनी पत्नी को भेज रहे हैं, स्पाउस वीज़ा लेना चाहते हैं, 22 महीने बाद आपको वीज़ा मिलना है या रिफ्यूज होना है। यहाँ 22 दिन रुकना मुश्किल हो जाता है। यदि आपकी पत्नी 22 महीने आपसे दूर रहेगी, क्या रिश्ता रह जाएगा आपका? इसलिए विनती है कि अपना घर उजड़ने से बचा लीजिए। आप कर्जे पे पैसा उठा के कनाडा भेज रहे हैं, साल साल तो रिजल्ट ही नहीं आता। एक साल के ब्याज के पैसे ठुकेंगे, इधर डेढ़ से दो लाख रुपया कट के आएगा। यदि किसी ऐसे कॉलेज यूनिवर्सिटी में डाल दिया जहाँ से पैसे ना वापस मिले तो खुदकुशी जैसा माहौल बन जाएगा। हजारों ही बच्चों ने मॉन्ट्रियल अप्लाई किया था, पैसा नहीं मिला किसी को भी। इसलिए संभलिए, कनाडा बंद हो चुका है। कनाडा जाना है जरूर जाइएगा, किसी डिग्री में दाखिला लीजिएगा। अगर अब भी ना संभले तो पैसे खराब कर बैठेंगे। एक ऑल्टरनेटिव है, हम ऑस्ट्रेलिया भेज रहे हैं बच्चों को, बट हाँ मान सकता हूँ सारे लोग नहीं जाते, एक्सक्यूज बहुत होते हैं कि नहीं सर मॉन्ट्रियल में ना पीआर नहीं होती, हम नहीं जाएँगे। ना भैया मत जाओ। अब जो पीआर होती है वो पूरे कनाडा में होती है, हर कॉलेज में होती है। मॉन्ट्रियल के अंदर वर्क परमिट नहीं मिलता, समझ लीजिए। अगर आपको ऑस्ट्रेलिया जाना है तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर हर कॉलेज में वर्क परमिट है। वहाँ पे कोई प्राइवेट कॉलेज, कोई सरकारी कॉलेज के अंदर मतभेद नहीं होता। ऑस्ट्रेलिया में पीआर होती है, समय लगता है। चाहते हैं ना कि जो जिंदगी रुकी हुई है उसको चला लें। गैप बढ़ रहा है और ऑस्ट्रेलिया एम्बेसी ने भी वीज़ा नहीं देना आपको यदि आपका गैप बढ़ गया। अभी काम नया नया शुरू हुआ है, आज दो चार पाँच साल के गैप से भी वीज़ा आ रहे हैं। इधर भी लाइन लगती जा रही है, चौदह लाख एप्लीकेशन, यहाँ पे भी शोर मच गया हो गई है। चाहते हैं कि रुकी हुई जिंदगी चल जाए, पत्नी के साथ इकट्ठे विदेश चले जाएँ, कम पैसों पे भेज सकते हैं। आइए हमें मिलिए आके। टेढ़ी खीर है ऑस्ट्रेलिया, हर कोई नहीं भेज पाएगा। हमारे पास आइए, आपने 2015-16 में पढ़ाई करी है, हमारे पास आके पहले वीजे देखिए लगे हुए।
वैसे तो ऑलरेडी हम लोग सोशल मीडिया पे हर रोज दिखाते हैं। 2017 पास आउट बारहवीं क्लास का वीज़ा नहीं कोई दिखाएगा आपको। मैं 2017 वाले दिखाऊंगा, 18 वाले दिखाऊंगा, 19 वाले दिखाऊंगा, साढ़े पाँच बैंड पे आपको वीज़े दिखाऊंगा। ये वीज़े क्यों लगते हैं? क्योंकि लोग अप्लाई करते हैं। कमज़ोर हैं, बैंड नहीं आ रहे, नंबर कम है, ढूंढिए, चेक करिए लोग कैसे जाते हैं, जिनके कम नंबर होते हैं वो कैसे जाते हैं। आपको मेलबोर्न जाना है, सिडनी जाना है, एडिलेड, पर्थ, ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया में कहीं भी जाना है, पैसे लेंगे वीज़ा लगने के बाद। आइए अप्लाई करिए, सोमवार Jalandhar मिलिए, अपने सारे कागजात लेके आइए, आपके सपने मरने नहीं देंगे। धन्यवाद।